Starch का सरल परीक्षण। Starch एक प्रकार का कार्बोहाइड्रेट है, जिसमें कि ग्लूकोज की बड़ी संख्या में अणु एक साथ जुड़े रहते हैं। यह मानव आहार में सबसे आम कार्बोहाइड्रेट है और चावल, आलू, आटा एवं मक्का में पाया जाता है। Starch भोजन को गाढ़ा करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, जैसे कि आलू युक्त कुछ ग्रेवियों या शोरबे में। चावल से बनी खीर भी चावल में मौजूद Starch के कारण गाढ़ी होती है। इसके साथ ही Starch का इस्तेमाल कपड़ों को कड़ा करने के लिए भी किया जाता है, जैसे कि सूती साड़ियों में। भोजन के नमूने में Starch की उपस्थिति का पता लगाने के लिए आपको चाहिए परख नलियाँ, चावल का आटा, एक ड्रॉपर, आयोडीन विलयन, ब्रेड की स्लाइस, आलू के टुकड़े, सेब के टुकड़े और केले के टुकड़े। एक परख नली में एक चुटकी भर चावल का आटा लें। विलयन बनाने के लिए परख नली में थोड़ा पानी मिलाएं। परख नली में दो या तीन बूंदें आयोडीन का विलयन मिलाएं। आप देखेंगे कि विलयन नीला काला हो जाता है। आलू, सेब और ब्रेड आदि की ताज़ा स्लाइस लें और उन स्लाइस पर आयोडीन विलयन की एक बूंद डालें। Starch की मौजूदगी में आयोडीन नीला रंग देता है। आलू और ब्रेड में यह प्रमुख रूप से उभर कर आता है। इस प्रकार हम इस निष्कर्ष पर पहुंच सकते हैं कि इन खाद्य पदार्थों में Starch मौजूद होता है। सेब में बहुत ज़्यादा Starch नहीं होता है। सवाल जवाब। Starch में किसी पदार्थ को गाढ़े करने का गुण क्यों होता है? Starch के अणुओं में ग्लूकोज की लंबी और छोटी दोनों श्रृंखलाएं पाई जाती हैं। जब Starch को पानी के साथ गर्म किया जाता है तो Starch के अणु पानी को अवशोषित कर लेते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि गर्म करने पर इसकी आणविक संरचना इतनी अस्त व्यस्त हो जाती है कि पानी के अणु आसानी से इसमें प्रवेश कर लेते हैं। ये प्रसारित या फैली हुई श्रृंखलाएं एक दूसरे में उलझना शुरू कर देती हैं और श्रृंखलाएं का एक जाल बना देती हैं। ये जाल ही विलयन को गाढ़ा कर देते हैं। आयोडीन नीली काली क्यों हो जाती है? Starch एक कुंडलीय आकार के या चक्करदार बहुलक से बना है। आयोडीन के अणु आसानी से इस बहुलक पर फिसल जाते हैं और इसके अंदर फिट हो जाते हैं। यह आयोडीन और Starch की संरचना को बदल देता है और इसके परिणाम स्वरूप रंग में परिवर्तन हो जाता है।